दोस्तों, आज जब हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान हो रहा है, मैं अपने इस चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए एक छोटा सा संवाद प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ये किसी चुनावी विशेषज्ञ, सेफोलॉजिस्ट के विश्लेषणों और इनपुट पर आधारित ना होकर या किसी सर्वे पर आश्रित ना होकर चुनावों के समय चल रहे गली के नुक्कड़ों में, चाय की दुकानों में, रेस्तरां में और अलग-अलग तरह के पब्लिक स्पेस में लोगों में, आम लोगों में चल रही बातचीत के आधार पर और मेरे अपने कुछ ऑब्जर्वेशंस के आधार पर बना हुआ संवाद है। मैं इसमें मुख्य दो पार्टियों यानी कि भाजपा और कांग्रेस के विभिन्न पहलुओं को इस चुनाव के उपलक्ष्य में असेसमेंट के आधार पर एक निष्कर्ष पर पहुंचना चाहता हूं कि क्या इस बार लगातार चली आ रही हमारी चुनावी प्रवृत्ति के उलट एंटी इनकम्बेंसी यानी कि पुराने की जगह नए दल की सरकार बनने की प्रवृत्ति जारी रहेगी या टूटेगी। तो मेरा विश्लेषण इस प्रकार है। सबसे पहले हम भाजपा की ओर जाते हैं। भाजपा को पिछले वर्षों में देश में व्यर्थ और गैर ज़रूरी हिंदू सांप्रदायिक और ध्रुवीकरण हरकतों की बढ़ती अशोभनीय घटनाओं से नुकसान होगा। मेरा व्यक्तिगत विचार यह है कि इनसे इस पार्टी के हिंदुत्व विस्तार और विचार से कोई लेना देना नहीं है, सिवा नफरत के लिए नफरत। दूसरा, भाजपा की हिमाचल प्रदेश में विद्यमानता कम नहीं है, मगर ये तीन गुटों में बंटकर पार्टी में असंतोष में बदल गई है और कठपुतली सीएम के पहलू से भी इस पर विपरीत प्रभाव पड़ने की आशंका है। भाजपा के पास केवल मोदी के चेहरे के सिवा कुछ दिखाने को नहीं है और मोदी अपनी अपील खोता हुआ नज़र आ रहा है। पार्टी के हाईकमान ने पार्टी के राज्य स्तर नेतृत्व की की सत्ता में लोगों में अविश्वास भर दिया है। यहाँ तक कि संघ के कर्मठ लोग और दशकों से प्रतिष्ठित जन नेता जैसे कि श्री राम सिंह कुल्लू क्षेत्र में बागी होने पर विवश हो गए हैं। ऐसा लगता है जैसे भाजपा बागियों की पार्टी बन गई है। जहाँ तक समस्याओं की बात है, बागवानी समस्याओं की अनदेखी हुई है। अग्निवीर के सिवा कुछ विशेष दिखाने के लिए नहीं है, जबकि अग्निवीर स्वयं प्रश्नों के घेरे में खड़ी एक योजना है। भाजपा पेंशन मुद्दे पर अपना खेस, फेस खो चुका है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अपने शासन के पाँच साल में न कुछ अपवाद स्वरूप उपलब्धि दिखा पाई है, ना ही बेरोजगारी और महँगाई की समस्या को सुलझा पाई। ये हिमाचल के शासन बदलाव रुझान को सशक्त करने वाली बातें सिद्ध होंगी। पर जहाँ तक भाजपा का चुनावी संगठन और संचालन का सवाल है, वो निस्संदेह उच्च स्तर का रहा है। यह तो रही बात भाजपा की। अब हम चलते हैं कांग्रेस पार्टी की ओर। कांग्रेस स्वर्गीय वीरभद्र जी के बिना आप, बिना अपना नया सशक्त चेहरा श्रीमती प्रतिभा सिंह में ढूंढ रही है, जो इसके लिए एक समस्या हो सकती है। कांग्रेस बिल्कुल जागरूकता और सक्षमता से अपनी कमियाँ दूर कर रही रही है और भारत तोड़ो की जगह भारत जोड़ो के राष्ट्रव्यापी यात्रा से राहुल गांधी भाजपा के सांप्रदायिक नीति पर लगातार निशाना साध रहे हैं। कांग्रेस के आर्थिक विकास में महिला भत्ता की स्कीम, बिजली, शिक्षा और अन्य क्षेत्रों में विशेष प्रावधानों का वायदा इसके लिए अधिक मतदान आकर्षित करने में कारगर सिद्ध हो सकता है। महँगाई और बेरोजगारी के मुद्दे सशक्त तरीके से सामने लाए गए और सबसे बड़ी बात यह कि कांग्रेस पेंशन के मुद्दे पर लगातार न सिर्फ़ आक्रामक रही है, बल्कि ओल्ड पेंशन स्कीम की हामी भरकर अपना वर्चस्व इस मामले में स्थापित कर चुकी है। जहाँ तक पार्टी के अंदर गुटबंदी की बात है, कांग्रेस को भी नुकसान पहुँचा है ऐसी प्रवृत्ति से पार्टी के अंदर। वर्षों से पाँच पाँच वर्षों से अपने क्षेत्र में काम कर रहे उम्मीदवारों की अवहेलना कर टिकट कहीं और देने की घटनाएँ हुई। इससे भी कांग्रेस को नुकसान होना स्वाभाविक है। जहाँ तक चुनावी अभियानों का स्तर और कौशल और पार्टी के संगठनों का इस्तेमाल की बात है, कांग्रेस इन सभी पहलुओं में प्रशंसनीय परफॉर्मेंस दिखा चुकी है, जो इसके लिए इस अभियान में लाभकारी सिद्ध होगी। तो दोस्तों, ये थी कांग्रेस के विषय में बातें। अब हम यदि दोनों पार्टियों के इन विभिन्न बिंदुओं पर तुलना करें और किसी एक निष्कर्ष पर पहुँचने की कोशिश करें कि 400 से अधिक उम्मीदवार जो कि अड़सठ सीटों के लिए अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, जिसमें न सिर्फ़ स्त्री और पुरुष उम्मीदवार हैं, बल्कि इन बदलती हुई सामाजिक स्थितियों में खुशी की बात यह है कि दूसरी लैंगिक श्रेणी से भी बहुत से लोगों ने इस चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने की ठानी है और वो वे आगे आए हैं। तो इन मुद्दों के आधार पर मेरा निष्कर्ष ये है कि 36 वर्षों से चली आ रही पंचवर्षीय सत्ता परिवर्तन की जो परिपाटी और प्रवृत्ति हिमाचल प्रदेश में रही है, वो इस बार भी संभवतः ज्यों की त्यों बनी रहे।
और हर बार की तरह जनता को एक और दूसरी पार्टी की सेवाओं को आजमाने का मौका मिले, यही मुझे लगता है। इसी के साथ मैं दोनों राजनीतिक दलों के और दूसरे सभी राजनीतिक दलों को, दलों के कार्यकर्ताओं को और नेताओं को इस चुनाव के लिए शुभकामनाएँ देता हुआ अपनी बात यहीं पर समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।